हाय दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। आज हम जा रहे हैं सौ बीमारी का एक दवा बनाने। देखिए जिसमें कि ये हम बादाम ले लिए हैं, अखरोट ले लिए हैं, ये सूखा नारियल ले लिए हैं। इसको हम ड्राई ऐसे ही हल्का सा भून लेंगे। ऐसे हम भून लेंगे इसको। बहुत अच्छा है ये सेहत के लिए, सर्दी में आप खाइए और बनाइए, बहुत अच्छा है। जैसे बाल के लिए, आँख के लिए, हड्डियों के लिए दर्द वगैरह नहीं होगा, स्किन जो है कि इसमें चमक आएगा। बहुत अच्छा बर्फ़ी बनाएँगे हम इसका। तो इसको हम भून चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हम लिए हैं चिरौंजी। इसको ऐसे बीच में हम डाल देंगे। इसको भी बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा भूनना है। तो इसको भी हम इसके साथ थोड़ा सा चला करके भून ले रहे हैं और फिर हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। ऐसे चला चला करके इसको एकदम धीमे आंच पे भूनना है। देखिए ये भी भुना गया है। इसमें से हल्का हल्का आ, इसमें से आवाज़ आ रहा है चिट चिट करके, तो ये भी भुना चुका है। मात्र इसको भुनने में दो से तीन मिनट लगा है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और ये ठंडा करते हैं। तब तक हम चलते हैं इसमें दूसरा कुछ भूनने। कढ़ाई को हल्का सा हम साफ कर लेते हैं। टिश्यू पेपर से हम साफ कर लिए हैं। और इसमें हम डालेंगे सौंफ, आधा चम्मच सौंफ डालेंगे। हल्का सा पहले हम सौंफ को भूनेंगे। ये बड़े चम्मच से आधा चम्मच है, तो इसको हम ऐसे चला करके भून लेते हैं। सौंफ से खुशबू अच्छा आती है और बहुत अच्छा ऐसे जो है कि आँख के लिए और पाचन के लिए, पेट के लिए बहुत सही होता है। और इसमें हम डालेंगे अब तिल। तिल में हल्का सा जैसे कि मतलब गर्मी सी होती है तो ठंडी के सीजन में ये नुकसान नहीं करता, बहुत अच्छा रहता है। तो उसके लिए हम बना रहे हैं, ये डाल रहे हैं। तो ऐसे चला करके दो तीन मिनट में, पहले से कढ़ाई गर्म था तो ये भी भुना गया है। अब हम इसको भी निकाल लेते हैं। तो ये प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने देते हैं। तो ये ठंडा हो चुका है। अब हम इसको डाल लेते हैं मिक्सर जार में और इसको हम हल्का सा दरदरा करके पीस लेंगे। तो ये दरदरा सा हम पीस लिए हैं। देखिए इसको निकाल लिए हैं मिक्सर जार से। अब इसी जार में जो हम सौंफ और सफ़ेद तिल हम रखे हैं उसको भी हम इसी में डालेंगे। इसी जार में हम इसको भी बारीक पीस लेंगे। सौंफ खड़ा रहेगा तो टेस्ट नहीं अच्छा आएगा और दांत के नीचे पड़ेगा तो सही नहीं लगेगा, तो इसलिए हम इसको पूरा बारीक पीस लेंगे मिक्सर में। सौंफ और ये सफ़ेद तिल को देखिए कितना अच्छे से इसको बारीक पीस लिए हैं। इसी ड्राई फ्रूट में इसको मिक्स कर लेते हैं।
अब हम कढ़ाई में डाल रहे हैं एक चम्मच करीब घी। घी हल्का सा मेल्ट हो जा रहा है तो इसमें हम डालेंगे ये हम करीब दो इंच का अदरक घिस के रखे हैं, इसको डाल दे रहे हैं। इसको हम ऐसे भूनेंगे। अदरक घी में भुना गया है। पुराने ज़माने में दादी उदी रहती थी लोग, तो लोग गुड़ और काली मिर्च, अदरक खांसी उसी आने पे देती थी, बहुत अच्छा काम करता था। तो उसी तरीके से ये बर्फ़ी जो बना रहे हैं ये भी बहुत अच्छा काम करेगा। इसलिए हर एक इसमें मसाले जो जड़ी बूटी वाले हैं सब डाल रहे हैं। और इसमें अब जा रहे हैं हल्दी हल्दी डालने। हल्दी जो है कि एंटीबायोटिक एक होती है, तो ये भी हम डाल दिए इतना। इसको भी अच्छे से इसके साथ पका लेंगे। तो देखिए कितना अच्छे से इसको मिक्स कर लिए हैं। हल्दी थोड़ा सा और हम डाल देते हैं, हल्दी अच्छा रहता है। और इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और हम आधा केजी करीब ऑर्गेनिक गुड़ लिए हैं, जिसमें कि पेवर एकदम ऑर्गेनिक है। और ऐसे हम गुड़ भी डाल देंगे इसमें। देखिए गुड़ भी हम डाल दिए हैं। ये गुड़ में ही बनेगा, गुड़ का ही ये बर्फी है। तो इसको हम अच्छे से, बहुत ज़्यादा नहीं इसको मिक्स करना, थोड़ा सा करना है। ऐसे चलाएँगे ये खुद मेल्ट हो जाएगा। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। इसमें हम डाल रहे हैं काली मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च भी खांसी में बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। और इसमें डाल रहे हैं हम छोटी इलायची, आधा चम्मच से कमी है, ये पाउडर डाल रहे हैं। दालचीनी डाल रहे हैं, ये भी बहुत अच्छा होता है खांसी में, बुखार में। और इसमें हम डाल रहे हैं हल्का सा काला नमक, काला नमक भी बहुत अच्छा होता है, इसको भी हम आधा चम्मच डाल दे रहे हैं कभी। और हम इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ज़्यादा इसको पकाना नहीं है, बस ये पक चुका है। अब हम एक थाली लेंगे और थाली में हम नीचे से घी लगाएँगे। गैस को हम बंद कर दिए हैं अच्छे से मिक्स करके। और थाली में हम चलते हैं घी लगाने। इसमें लगाएँगे हम घी पहले। इसमें आधा चम्मच घी ले लिए हैं। हम इसको अच्छे से थाली में लगा ले रहे हैं। इसे इसको लगा लेंगे, लेकिन थाली में लगाने से चिपकेगा नहीं। और तिल और जो भी ड्राई फ्रूट और सौंफ को हम पीस के रखे थे, इसी में हम डाल दे रहे हैं। और इसको भी अच्छे से इसमें हम मिक्स कर लेंगे। देखिए कितना अच्छे से हम इसको मिक्स कर लिए हैं। और इसको चलते हैं मिक्स करके थाली में गिराएँगे। पहले अच्छे से मिक्स कर लें ताकि थाली में सिर्फ हमको फैलाना रहेगा।
देखिए इस तरीके से हम इसको बढ़िया से इसको हम मिक्स कर लिए हैं। बहुत अच्छा है, सर्दी, बुखार, जुकाम, खांसी, आँख दर्द में और फिर कमर दर्द में सब में बहुत फ़ायदा करता है ये। इस तरह बनाइएगा आप लोग, खाइएगा, ज़रूर बताइए कैसा बना है। तो घी लगा करके ऐसे हम इसको थाली में हम फैला लेंगे और बर्फ़ी की तरह हम इसको ठंडा होने के बाद काटेंगे। ऐसे हमको थाली में ये फैला लेना है इस तरीके से। देखिए घी लगने से अभी ये ठंडा ठीक से नहीं हुआ है, तभी ये इधर उधर सरक रहा है। घी लगाने से बहुत अच्छे से छूट जाता, थाली में चिपकता नहीं है। तो वैसे हम बराबर से कर देंगे और ठंडा होने तक का हम इंतज़ार करेंगे। ये पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है और इसको हम चाकू के सहारे से ऐसे हम काट लेंगे बर्फ़ी की तरह। देखिए कितना अच्छा से घी लगाने से ये टूट जा रहा है। तो ऐसे ही हम पूरा इसे चाकू से काट लेंगे। गुड़ और ये ड्राई फ्रूट से हम पूरी बर्फ़ी बना चुके हैं। देखिए कितना अच्छा बना हुआ है। और ये एक दवाई है, सौ बीमारी को दूर करने वाला है। ये बनाइएगा, खाइएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा बना है। कितना देखिए अच्छा बना है, कटा भी है बर्फ़ी। ऐसे हमने काट लिया है चाकू से। देखिए अलग अलग हो गया है ये इस तरीके से। और कमेंट कर ज़रूर बताइएगा आप लोग।